हेलो दोस्तों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Polytechnic के जो सिक्स सेमेस्टर में हमारा इलेक्ट्रिकल ब्रांच में सब्जेक्ट है IMRE, ठीक है दोस्तों, उसको पढ़ने जा रहे हैं। जैसे कि मैंने पहला जो पहला चैप्टर है आपके न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग, ठीक है ना दोस्तों, ये आपका टू ट्वेंटी वन सिलेबस के अकॉर्डिंग जो आपका है वो मैंने फर्स्ट चैप्टर बहुत ही टूल्स एंड एसेसरीज वगैरह जैसे है, सेफ्टी कोड है, आई रूल्स, ये सारा सारा मैंने कंप्लीट करवा दिया है, ठीक है ना दोस्तों। अभी हमारा दूसरा चैप्टर चल रहा है, उसमें से आप देख रहे हैं कि टू पॉइंट थ्री यानी कि तीसरा इसमें टॉपिक कह सकते हैं आप, inspection and handling of electric equipments. इसके बारे में मैं एक एक पॉइंट्स को बहुत ही अच्छे से कवर करते हुए ले चल रहा हूँ। जैसे कि inspection and handling of transformer, inspection क्या होता है, और pole mounted sub station, plinth mounted sub station, grid sub station, bus bar, ये सारे के सारे मैंने कंप्लीट करवा दिया है, ठीक है ना। आज हम लोग कंप्लीट करेंगे कि कंप्लीट करेंगे वोल्टेज एंड करंट ट्रांसफार्मर। क्या करेंगे, वोल्टेज एंड करंट ट्रांसफार्मर। तो यहाँ पर हम लोग ये जो आप देख रहे हैं ये आपको बहुत ही अच्छे से नोट्स फॉर्म में देखिए, जहाँ पर आपको आप सोच रहे होंगे कि ये बुक नहीं है, ये बुक नहीं है, ये आपका नोट्स फॉर्म ही है, ठीक है ना दोस्तों, क्योंकि इसमें सारे के सारे पॉइंट्स मैं आपको समझाते हुए चलूँगा, ठीक है ना दोस्तों। तो मैंने सिलेबस आपको दिखा दिया है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए, ठीक है ना, हमारे सारे नोट्स के पीडीएफ चाहिए तो मैं आपको टेलीग्राम चैनल का नाम बता दूंगा या फिर उसकी लिंक बता दूंगा, ठीक है दोस्तों। सो उसको प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए और कहीं पर कुछ ना समझ में आए तो आप कमेंट्स करके जरूर बताइए। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर की। किसकी बात करते हैं, इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर की। तो इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर होता क्या है, तो ट्रांसफार्मर हमें पता है कि ट्रांसफार्मर क्या करता है, वोल्टेज को अप या वोल्टेज को डाउन करता है, या फिर किसी भी इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी क्वांटिटी को हमारा क्या करता है, किसी भी इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी को, जैसे कि हो सकता है कि वो हमारा करंट को भी स्टेप अप या स्टेप डाउन कर रहा हो, ठीक है दोस्तों। तो लेकिन इन्हें इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर, इनका मेन वर्क क्या होता है, तो जो इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर होते हैं ये हाई करंट और हाई वोल्टेज को मापने के लिए यूज किए जाते हैं, ठीक है। तो जिस ट्रांसफार्मर का प्रयोग, जिस परिणामित्र का परिणामित्र का प्रयोग उच्च धारा परिपथ में उच्च धारा मापने के लिए किया जा, किया जाता है, उसे हम लोग करंट ट्रांसफार्मर बोलते हैं। तथा उच्च वोल्टता मापने के लिए उच्च वोल्टता लाइन पर प्रयोग किया जाता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, पोटेंशियल ट्रांसफार्मर कहते हैं। यानी कि ऐसा ट्रांसफार्मर जो हाई करंट को मापता है उसे हम लोग करंट ट्रांसफार्मर कहते हैं, और जो लो, जो हाई वोल्टेज को मापता है उसे हम लोग पोटेंशियल ट्रांसफार्मर कहते हैं, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं करंट ट्रांसफार्मर की, ठीक है दोस्तों। तो इस इन ट्रांसफार्मर की प्राथमिक कुंडलन यानी कि प्राइमरी वाइंडिंग क्या होती है कि मोटे चालक, ठीक है ना, चालक धारा एक से पचास टन से बनाई जाती है। इसे मुख्य धारा परिपथ की श्रेणी में जोड़ दिया जाता है। द्वितीय कुंडलन अधिक विद्युत रोधी, अधिक वर्तन देकर उपयुक्त विद्युत रोधी चालक द्वारा पाँच एम्पियर परास के एमीटर के माध्यम से शॉर्ट सर्किट कर दिए जाते हैं। एमीटर का पैमाना प्राथमिक की धारा के निश्चित अनुपात में विभक्त होता है। ये ये तो देखिए दोस्तों सारा का सारा आपका थ्योरी वाला मैटर मैं आपको इसको समझाता हूँ। देखिए जो हमारा मोस्टली क्या होता है कि जो करंट ट्रांसफार्मर होता है, ये कैसा ट्रांसफार्मर होता है, ये हमारा स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है। कैसा होता है? स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है। और देखिए जैसे करंट ट्रांसफार्मर, अब करंट कैसी बहती है, अगर हमको करंट को मापना है तो करंट हमारी सीरीज में बहती है, सीरीज में तो आपको करंट इक्वल रहती है। तो इस वजह से इसकी जो प्राइमरी वाइंडिंग है उसकी जो उसको हम लोग कैसे जोड़ते हैं, सीरीज में जोड़ते हैं, ठीक है। और सेकेंडरी वाइंडिंग को क्या करते हैं, सेकेंडरी वाइंडिंग में हम लोग क्या करते हैं, अपना एमीटर जोड़ते हैं। अब देखिए दोस्तों स्टेप अप ट्रांसफार्मर की खासियत आपको क्या होती है, उसकी क्वालिटी क्या होती है, उसकी क्वालिटी ये होती है कि जो हमारी एन टू होती है यानी कि सेकेंडरी वाइंडिंग होती है, उस पर हमारे टर्न्स ज़्यादा होंगे और टर्न्स ज़्यादा होंगे तो ज़्यादा वोल्टेज होगा, और जब वोल्टेज का मान ज़्यादा होगा तो ऑटोमेटिक करंट का मान कैसा हो जाएगा, कम हो जाएगा। और करंट का मान कम हमें कम करके हम लोग फिर एमीटर अपना पाँच एम्पियर एमीटर वाला एक एमीटर, पाँच एम्पियर प्लस वाला एक एमीटर लगा लेंगे और उसके थ्रू हम लोग क्या कर देंगे, करंट का अपने मापन कर लेंगे। और ये एक रेशियो में चलता है, ऐसा नहीं है कि जैसे कि अगर आपका मेन लाइन पे आ रही हो दो सौ एम्पियर की करंट आ रही है और आपने सोचा कि पाँच एम्पियर का आपने लगा दिया तो वो पाँच पाँच एम्पियर की आपको करंट बता रहा है तो आप गलत मेजर कर रहे हैं। नहीं, ऐसा होता है कि वो अगर उसमें एक आप रेशियो निकालेंगे कि एक एम्पियर बराबर दस एम्पियर, ठीक है दोस्तों, या फिर दो बराबर बीस एम्पियर, ऐसे होता है इसमें, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसमें रेशियो एक निकलता है, इस तरीके से आप माप सकते हैं। तो ये जो आपको डायग्राम हमने दिखाया ये सारा किसका है, ये हमारा C.t का, इसको शॉर्ट में हम लोग C.t भी बोलते हैं, करंट ट्रांसफार्मर। ये हमारा पूरा डायग्राम है, ठीक है दोस्तों। और ये आप देख रहे हैं इसको हमने क्या कर दिया, अपने C.t को क्या कर दिया कि इसको ग्राउंड भी कर दिया। अब इसकी देखिए एक, इसमें एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है हमारा कि ए, हम लोग क्या करते हैं कि सेकेंडरी वाइंडिंग को इसको कभी खुला नहीं करते हैं। C.t की सेकेंडरी वाइंडिंग को हम लोग क्या करते हैं, कभी खुला नहीं करते हैं। इस वजह से नहीं खुला करते हैं क्योंकि पता है कि हमारा कैसा ट्रांसफार्मर है, स्टेप अप ट्रांसफार्मर है। अगर हमारे स्टेप अप ट्रांसफार्मर है तो इसके सेकेंडरी वाइंडिंग में कैसा बहुत ही ज़्यादा हाई वोल्टेज होगा, ठीक है दोस्तों। और हाई वोल्टेज अगर हम लोग यहाँ पर खुला कर देंगे तो इसके जो बीच में अगर हमने यहाँ पर ये तार खुला कर दिया, यहाँ पर कुछ नहीं, इसको शॉर्ट सर्किट नहीं किया, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि बहुत ज़्यादा हाई वोल्टेज होने से इसके बीच जो हमारा मीडियम है वो हमारा क्या हो जाएगा कि ब्रेक डाउन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब जब ब्रेक डाउन हो जाएगा तो यहाँ पर अगर कोई व्यक्ति वगैरह है या फिर कोई पक्षी कुछ भी आ जाता है, लिविंग बींग्स कोई भी आ जाता है, तो उसे ना कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा हार्म पहुँच जाएगी, ठीक है दोस्तों। उसी के बारे में बात की गई यहाँ पर कि जब प्राथमिक परिपथ में धारा प्रवाहित हो रही हो तो ट्रांसफार्मर की द्वितीय कुंडली कैसी लघु लघु परिपथ लघुपथित ही रखनी चाहिए, यानी कि शॉर्ट सर्किट रखनी चाहिए। यदि कुंडलन को ओपन रखा गया है तो द्वितीय कुंडल में उच्च हाई वोल्टेज उत्पन्न होगा जो कि वहाँ कार्य करने वाले व्यक्ति के लिए घातक सिद्ध हो सकती है।
इसके ट्रांसफार्मर का क्रोध भी अच्छा संतृप्त होकर चुंबकीय गुण सदैव के लिए नष्ट कर सकता है, यानी कि हो सकता है इससे क्या होता हो सकता है, या फिर हमारा क्या होता है कि जो हमारा ट्रांसफार्मर का कोर है वो भी सैचुरेट हो सकता है। अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं पोटेंशियल ट्रांसफार्मर की। तो सबसे पहले हम आपको इसके बारे में जो थोड़ी सी थ्योरी है वो बताएंगे, इसके बाद हम लोग उसका डायग्राम समझेंगे, ठीक है ना दोस्तों। तो विभव ट्रांसफार्मर की प्राथमिक कुंडलन में अधिक वर्तन होते हैं और मापी जाने वाली मुख्य संचालित उच्च वोल्टता के लाइन पर एक क्रॉस जोड़ी जाती है। द्वितीयक कुंडलन में कम वर्तन होते हैं तथा उन्हें वोल्टेज के क्रॉस जोड़ा जाता है। वास्तव में विभव ट्रांसफार्मर कैसा होता है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता है। पाँच हज़ार वोल्टेज तक प्रयोग होने वाले विभव ट्रांसफार्मर एयर कूल्ड होते हैं तथा सूक्ष्म या इससे अधिक वोल्टता होने पर ट्रांसफार्मर तेल में डुबोकर प्रयोग किए जाते हैं, ठीक है दोस्तों। अब हम लोग इसके बात करते हैं, इसके अपनी भाषा में बात करते हैं, इसको समझाने की मैं कोशिश। देखिए जो हमारे पोटेंशियल ट्रांसफार्मर होते हैं वो ट्रांसफार्मर हमारे होते हैं स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होते हैं। कैसे होते हैं, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होते हैं। अब आप ये समझिए कि अगर हमारा ये प्राइमरी वो वाइंडिंग है और ये हमारी सेकेंडरी वाइंडिंग है, अब हमें स्टेप डाउन यहाँ पर करना है तो यहाँ पर टर्न्स की संख्या कैसे रखेंगे आप, कम रखेंगे, और प्राइमरी में कैसे रखेंगे, ज़्यादा रखेंगे। अब जब आप प्राइमरी में ज़्यादा रखेंगे तो यहाँ पर वोल्टेज का मान कैसा होगा, ज़्यादा होगा, यहाँ पर करंट का मान कैसा होगा, कम होगा। और सेकेंडरी में हमारा कैसा होगा, सेकेंडरी में हमारा टर्न्स कम है तो वोल्टेज का मान कम होगा, तो करंट का मान कैसा होगा, यहाँ पर, यहाँ करंट का मान ज़्यादा होगा। और आपको मेजर क्या करना है, वोल्टेज मेजर करना है, तो इस वजह से आप एक लेस क्या कर सकते हैं, लेस परास का आप क्या लगा सकते हैं, वोल्ट वोल्ट मीटर लगा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अब देखिए वोल्टेज हमारा हमेशा कैसे मापा जाता है, आपको ये भी बहुत याद रखना है कि जो वोल्टेज होता है वो हमेशा दो लाइन्स के कैसे एक क्रॉस मापा जाता है, ठीक है दोस्तों। जैसे हमारी करंट क्या होती है, करंट जैसे वोल्टेज होता है तो ये ऐसे एक क्रॉस मापा जाता है मापा जाता है, और करंट ऐसे ही हमारी सीरीज में चलती है तो उसको ऐसे मापा जाता है। इसी वजह से क्या होता है कि इसको कैसे जोड़ते हैं, एक क्रॉस में जोड़ते हैं, यहाँ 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 हमारी प्राइमरी वाइंडिंग और ऐसे सेकेंडरी वाइंडिंग भी होती है, ठीक है दोस्तों। अब ये आप थोड़ा सा थ्योरी है वो पार्ट आप देख लीजिए कि वोल्ट मीटर का पैमाना प्राथमिक वोल्टता के अनुपात में बनाया जाता है, जिनका परस 110 वोल्टेज के लिए बनाया जाता है। सुरक्षा की दृष्टि से इस ट्रांसफार्मर की द्वितीय कुंडली को प्राथमिक कुंडलन से उच्च विद्युत रोधी मटेरियल से द्वारा अलग कर दिया जाता है। आप अब ये इसका जो डायग्राम है ये आप देख रहे होंगे अच्छे से। देखिए ये हमारी तो लाइन है, ठीक है ना दोस्तों, ये हमारी टोटल लाइन है, ये हमारी टोटल लाइन है। अब हमने क्या किया कि यहाँ पर ये हमने प्राइमरी और इसी के उसमें ये हमारी सेकेंडरी हो गई, और यहाँ से हमने सेकेंडरी में क्या कर दिया, सेकेंडरी में ये अपना वोल्ट मीटर जोड़ दिया और हमने अपने ट्रांसफार्मर को ग्राउंड से यहाँ भी ग्राउंड भी कर दिया। और ये हमारी लाइन जो है, ये हमारी लाइन है कैसे करके ये तो जाती रहती है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से कि ये हमारे C.t और p.t ये आपका सिलेबस के अकॉर्डिंग मैंने बता दिया, ठीक है दोस्तों। अगर दोस्तों ये आपको पीडीएफ इसका चाहिए तो प्लीज़ हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लीजिए, उसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन पे दिया होगा, या फिर चैनल का नेम जो हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है Polytechnic Learning वही है, ठीक है दोस्तों। तो अगर दोस्तों अगर आपको कहीं से भी कुछ भी डाउट है तो प्लीज़ आप कमेंट्स करके बता दीजिए, हम आपको उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है दोस्तों। और प्लीज़ वीडियो को आप लोग पूरा देखिए, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स वगैरह में भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। ठीक है ना दोस्तों, थैंक यू दोस्तों।